दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही आम लेकिन ख़ास विषय पे, यानी ध्यान, meditation. बहुत ट्रेंड बन गया आजकल meditation करने का, तो वहीं पर बहुत लोग सोचते हैं हम ध्यान क्यों करें, ध्यान तो दुखी लोग करते हैं। तो कोई कहता है कि ध्यान तो जो पूजा पाठ करने को ध्यान कहते हैं वही लोग ध्यान करते हैं। तो कोई सोचता है कि ध्यान तो बुज़ुर्ग लोगों को ही शोभा देता है, बुज़ुर्ग लोग ध्यान करते हैं। पर मैं आपसे एक बात यदि पूछूँ कि आपने एक बहुत खूबसूरत गाड़ी ली, बड़ी गाड़ी आपने ली, तो क्या आप उसको इस्तेमाल करते रहते हैं? इस्तेमाल करने के साथ साथ कभी उसे सर्विस सेंटर पे नहीं ले जाते? आप ले जाते हैं, राइट? तो जिस तरह आपकी गाड़ी कितनी भी महंगी हो, कितनी भी सुंदर हो, लेकिन फिर भी उसको सर्विस सेंटर पे ले जाना ज़रूरी होता है। सिमिलरली आप कितनी भी ऊपरी तौर पर सुखी हों, फुल फ्लेज्ड हों, रिच हों, लेकिन एक नियमित सर्विस सेंटर ले जाना, तो ध्यान एक तरीके से अपने आप की सर्विसिंग करना है। तो ध्यान को आप, आप किसी ऐसी चीज़ से ना जोड़ें कि ये बहुत आपको बोरियत में ले जाएगा या बुजुर्गियत में ले जाएगा या धार्मिक बनाएगा। ध्यान आपके खुद के लिए होता है। इसको आप ऐसे भी समझें, मान के चलिए आप कमरे की सफाई के लिए झाड़ू रखते हैं, पोछा रखते हैं, फिनाइल रखते हैं या रूम क्लीनर्स रखते हैं, खुद के नहाने के लिए आप साबुन रखते हैं। तो ऊपर की सफाई के लिए हमारे पास बहुत कुछ होता है, लेकिन अंदर की सफाई वो कैसे करेंगे? उसके लिए ना कोई साबुन है, ना कोई फिनाइल है, ना ही कोई ब्रश है, ना ही कोई सोडा है, डिटर्जेंट है। तो अंदर की जो हमारी सफाई है, जिसे हम दिन भर या महीने भर के कचरे के साथ भरते हैं, क्योंकि हमारी आंखें कुछ देखती हैं, कान कुछ सुनते हैं, हम कुछ पढ़ते हैं, कुछ गॉसिप्स बटोरते हैं, और ये मस्तिष्क मन जो बहुत कुछ सोचता है और अंदाजे लगा के चीज़ों को ख़राब करता है, ये कचरा बनाता है। तो इस चीज़ों की सफाई कैसे की जाए? तो ध्यान अपने भीतर के लिए एक पोछा है, झाड़ू है, डिटर्जेंट है, अपनी सफाई के लिए, अपनी अंदर की क्लिनजिंग के लिए। इसको एक और उदाहरण से भी देख सकते हैं ध्यान के महत्व को समझने के लिए। आप सबने देखा होगा मोबाइल बहुत कॉमन चीज़ है, राइट? हर घर में हर बच्चा आजकल यूज़ करता है। एक मोबाइल हज़ार रुपये का भी आता है और एक मोबाइल एक लाख रुपए का भी आता है। ऊपरी ढंग से यदि हम देखें तो आप पाएंगे दोनों में बहुत डिफरेंस है। मसलन किसी के साइज़ में डिफरेंट है, किसी का बटन वाला है, किसी का फोर जी है, किसी की स्क्रीन बड़ी है, ऐसे ही आप अंतर देखते हैं। तो ऊपरी दृष्टि से यदि हम देखें तो आप पाएंगे दोनों मोबाइल्स में ज़मीन आसमान का अंतर है, न सिर्फ रेट में बल्कि उनके फंक्शनिंग में, उनके लुक्स में। लेकिन एक जगह, एक तौर पर दोनों की औकात, दोनों का डिफरेंस या दोनों का स्टैंडर्ड सेम है। वो क्या? राइट right. दोनों की जो एक बात है वो कॉमन है कि दोनों को at the end of the day charger की ज़रूरत पड़ती है, राइट right? चाहे वो एक हज़ार का मोबाइल हो, चाहे वो एक लाख का मोबाइल हो, दोनों को रात में या एक दो दिन के गैप के बाद चार्जर चाहिए ही होता है। तो हम इतना नहीं सकते कि हज़ार रुपये का जो मोबाइल है उसको चार्जर ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है और एक लाख को नहीं पड़ती। एक स्तर पर आके सभी को दोनों चार्जर, दोनों मोबाइल्स को चार्जर की ज़रूरत पड़ती है। सिमिलरली इंसान गोरा हो, काला हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, छोटा हो, बड़ा हो, किसी भी उम्र का हो, ध्यान की आवश्यकता पड़ती है। तो एक तरीके से ध्यान यानी अपने आप को चार्ज रखना। अब आप कहेंगे आजकल तो बैटरी बैकअप्स भी आ गया है कि हम तो उन बैटरी बैकअप्स को रखते हैं, लेकिन आपने कभी सोचा उन बैटरी पावर पैकेजिंग्स को भी आपको चार्ज करना पड़ता है। तो बार बार चार्ज ना करना पड़े, एक परमानेंट चार्जिंग का नाम है ध्यान। तो ध्यान यानी उस ऑलमाइटी, उस परमात्मा, उस परमेश्वर, प्रकृति, अस्तित्व, जो भी आप नाम देते हैं उससे परमानेंट कनेक्ट हो जाना, उसके साथ परमानेंट कनेक्ट होने का नाम ही ध्यान है। और इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि प्रार्थना यानी जब हम परमात्मा से बात करते हैं, हम अपनी शिकायत, रिक्वेस्ट जो भी करते हैं, लेकिन ध्यान यानी जो परमात्मा हमसे कह रहा है उसको सुनना। तो हम उसको सुनने के कोशिश करते हैं, अपने आप को उस लायक बनाते हैं कि परमात्मा वो शक्ति हमको क्या दिखा रही है, क्या दे रही है, उसको महसूस करते हैं। तो आपने देखा कि ध्यान सिर्फ बुज़ुर्गों का या नीरसता का कार्य नहीं, ध्यान हमारे लिए एक सर्विसिंग है, ध्यान हमारे लिए एक क्लिनजिंग पाउडर या एक सोप की तरह है जो हमारी आत्मा की, हमारे मन के मैल की सफाई करता है। तो एक और ध्यान हमारी रेगुलर कनेक्टिविटी है, हमें हमेशा चार्ज करती है और हमें हमारे परमात्मा से, हमारे अंदर से जोड़े रखती है। इसलिए हमें ध्यान कैसे भी, किसी भी ढंग से करना चाहिए। जस्ट थिंक, यदि ध्यान नहीं है तो कुछ नहीं है।